अमिल अमिन पिटल जी कहीं न कहीं देखा गया है कि इल्लिगल स्ट्रेक्शन आपकी एरिया में बहुत हो रहा है यह जो आप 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 यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल एकन दबाना ना भूले देखिए हमारे लेटिस वीडियो सबसे पहले में बिल्डिंग गिरी पचास लोगों की मौत हो गई आपने देखा हुसेनी बिल्डिंग और कैसरभाई बिल्डिंग गिरी कहीं न कहीं कि आपको इस सब पता होता है इल्लिगल कंस्ट्रेक्शन देखिए देखिए सबसे पहले है तो मय आपका शुक्रेयादा करता हूं कि आपने बहुत ही का issue ओंण मेरे सामने लाया है मार आपने जो जो एक बात की कि क्यों मैं 10 साल से मुंबा दिभी पर राज करता हूँ वबसाई नहीं है मैं कही अलों से लोगों की खिदमत करता हूं लोगों का काम करता हूँ, लोगों की सेवा करता हूँ, मेरे दिल में कभी भी politics राज करने वाला चीज नहीं है, रही illegal की बात, मैंने assembly के अंदर और assembly के बार, हर बार मैंने illegal structure का विरोत किया है, यह जो B-Ward के अंदर जो building से बनती है, जो illegal building से बनती है, उसके लिए उसकी पू मैंने बताया है, कि यह illegal काम चलता है, यह nexus है, उसको रोकना चाहिए, क्यूंकि आज बिल्डिंगे बन रहे हैं, लोग सस्ते में गर ले रहे हैं, जो illegal structure बनता है, क्योंकि आपके शित्र में ही है, आपके वार्ड में आता है, तो आपको पता होता है, यह पता रहता है, यह इसके अंदर B-Ward और C-Ward का बहुत कम हिस्सा जो इस तरफ का है, वार्ड नमबर 224 का है, वो मेरे में आता है, मैं बहुत सारा हिस्सा खोलावा एसम्मली में भी जाता है, मैं एसम्मली कोई भी हो, illegal जो काम होता है, अगर मुझको पहले दिन अगर tenant आके बोलेंगे कि हमार बंबई के लोगों के बताना चाहता हूँ, अगर मेरे टेबल पे किसी ने भी आके अगर शिकायत की, कि हमारे बिल्लिंग में illegal काम हो रहा है, मों इसको फोरन रुक आँगा, एक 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 जामपल दे रहा हूँ, कुछ दिन पहले मैं इंडिया से बार था, मुझको एक लेड को फोन करके बोला, कि अगर महां पे किसी ने एक EDB रखी, तो मैं खुद कोर्ट में जाकर कोऊँगा, कि यह illegal काम हो रहा है, अगर हमारे बास लोग आएंगे, और बोलेंगे कि illegal काम हो रहा है, तो definitely उसको रोका जागा, रोका है, जहाँ जहाँ हमारे सामने लोगों ने आक को लेकर, नहीं, मैं कह रहा हूँ कि अगर आज किसको भी, अगर कोई मेरे पास कंप्लेंट आती है, राइटिंग में कंप्लेंट आती है, या वर्बल कंपन लाती है, मैं उसको follow-up करता है, सर्माल बनता भी और बिग भी जाता है, यही तो मैं आपसे कह रहा हूँ कि आज बन रही है, आज से दो साल, पांच साल, दस साल बात दब जब यह इसके अंदर को प्रॉब्लम आएगा, क्रैक डेवलोपेंगी, गिरेंगी, तो बहुत लोगों की जान जा सकती है, यह लोगों की जान से खेल रहे है, और इलिगल कंश्ट्रक्शन पे 101% रोक लगना चाहिए और उसका सबसे बड़ा समर्द तक मैं हूँ, मैं कभी भी अपनी लाइफ में नाही इलिगल कंश्ट्रक्शन को सपोर्ट किया हूँ, लेकि नमी जी, आप जैसे काया कि मैं विरोज करता हूँ, इसका लेकि एक ख़बर ऐसी आई थी, कि कुछ आप मोर्शा लेके गयते हैं, वी वार्ड में गांधी कोई वार्ड ऑफिसर थे हैं, तो बताए हैं कि आप पता ही चला, खबर से कि वो इलिगल बिल्डिंग के सपोर्ट में आप गयते हैं, मैं कभी भी इलिगल बिल्डिंग के सपोर्ट में मोर्शा लेके जाऊंगा नहीं कभी इलिगल बिल केस का अपरोल लो अगर बिल्डिंग अच्छी है तो कोट को जा के बताए कि बाइब बिल्डिंग साउंड है और इसको डिमॉलिशन करनी की ज़रोत नहीं है गांधी हो के शिरूड कर मैंने शिरूड कर को खुद बोला है शिरूड कर जब यहां पे आपके टेनियोर में बहुत ज्यादा बिल्डिंग बनती है इसको रोक लगाईए और एक्शन लीजिए और बीएंट्री का काम है पुलीस का काम एक्शन लेना मेरे पास को अपनी फॉस्ट आपको पता होता है क्योंकि कुछ भी होता हो आपको खबर आती होगी कि इलीगल न चाहता हूं अगर इलीगल काम शुरू होता है एक टैनेंट भी अगर आके मुझको कहेगा किसाओ मेरी काम हो रहा है मैं आपको रैटिंग में लिखे देता हूं क्यों एलीगल काम होगा ने टैनिंट का अगर सपोर्ट नहींगा टैनन Müंबई के अंदर वो मुमबादी भी हो, कुलाबा हो, के मलबार ही लोगे, भाई का लोकाई पर भी, अगर कोई लिगल कंस्ट्रिक्शन चलता है, और हमारे पास उसकी कंप्लेंट नाएंगी, तो हम BMC को उसके उपर एक्शन लेने के लिए क्लियर कट इंस्ट्रिक्शन देंगे. आपके बाजू में कई हजार क्लोड का प्रोजेक्ट चालू है, SBT, उसमें छे की अफसाई दी जा रही है, इसमें जन्ता नाराज उनको फाइदा नहीं मिल पा रहे हैं, इसके बारे में क्या देखिए, जैसे आपने इलिगल कंस्ट्रिक्शन की बात की, हमारे एडिया के अं मैं दो नजर से देखता हूं, एक मेरी नजर यह है कि क्लश्टर डेवलोप्मेंट होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए, क्लश्टर डेवलोप्मेंट के अलावा, दक्षिन मुंबई के अंदर को सुलूशन ही नहीं, आज एक बिल्डिंग बन जाती है, 22 माले की उसके अ हो, तो लोग जब गर आजाते हैं, साड़े दर ग्यारा भई के बाद, तो बाइक तो लोग रस्ते में लगेंगी, आपने अच्छा बात, पार्किंग को लेकर भी लोग नहराज है, क्यूकि आपका जो एरिया डबर डबर पार्किंग होती से पहले भी आपसे बात हुईती के बाद, पार्किंग को लेकर तो पार्किंग पिए बऌत बड़ी समस्या बन गई है, तो इसके लिए अपने अपता क्या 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 आपने सवाल आपका जो सवाल, क्यूग QUE सवाल कहimporte है, क्यूंकि आपका सीधी बात नो बक्वास तुम्हें जो है सिधी बात ही करना चाहता हूं तो क्लश्टर रिडवल्पमेंट एक ही और यह स्बूट का जो क्लश्टर रिडवल्पमेंट हो रहा है वहां लोगों पहला हमने देखा है कि किस तरह से लोग रहते थे चोटे-चोटे गर थे आप उनको साड़े 300 फूट के घर मिलेंगे, अटाइश्ट टॉरेट बात मिलेंगा, ओपन स्पेस की जगा मिलेंगी, मगर वहां पर जो लोगों को जुनियन प्रॉब्लम है, आज भी मेरे पास जुनियन प्रॉब्लम लोग आते है, मज़ित का मसला था मही था, मोहिन मिया थे, खालिद बाब प्रॉब्लम सॉल हो, ताकि ओपन स्पेस का प्रॉब्लम सॉल हो, ताकि लोगों को बड़े घर मिल सके, जहां तक आप पार्किंग की दूसरा सवल आपका पार्किंग का है, तो अमिर साब ऐसा है कि अगर आज सब नौजवान है, पचाश टकाचे उपर जो लोग हैं और न देखोगे इस तरफ जो हमारा है, यहां पर कोई पार्किंग के टावर्स नहीं है, तो आज जब क्लश्टर रिडवर्पन होगा, तो ही पार्किंग का प्रॉब्लम सॉल होगा, रस्ता छोटा है, जगा उतनी है, तो मेरी लोगों से खास करके, मेरे नौजवान साथियों से रिक्वेश्ट है, कि आप जब भी गाड़ी पार्क करते हैं, तो ऐसा पार्क करो, कि लोगों को तकलिफ ना हो, अमेले वारिष पठान ने चौदा सो पार्किंग दिलाई रहे जामें, ऐसा कुछ प्रोजेक्ट आपका, देखे, वारिष पठान मेरे दोस्त है, रायजा का जो प्रोजेक्ट है, वो प्रोजेक्ट आठ साल, नौ साल पहले शुरुआ था, और वो 33-24 का प्रोजेक्ट है, 33-24 का मतलब यह होता है, कि पार्किंग के लिए वाँ पे, तो, रायजा का प्रोजेक्ट तो बहुत पहले ही आया था, वारिष ने लगातार बार-बार उस प पार्किंग थी, वो भी हेंडोर होगी है, आज हमारे यहाँ पर इस तरफ जो बीवाट की आपको जो बहुत गुंजान अबादी है, उसकी बात करते हो, वाँ पे कोई भी डेवलपर ने 33-24 का प्रोजेक्ट किया नहीं है, अगर 33-24 का प्रोजेक्ट होगा, वाँ पे पार पार्किंग तो लोगों को मिलेगी, बर बिल्डर को इसके आगेंज में अगर 33-24 का कोई प्रोजेक्ट होता है, तो डेफिनेटली यहाँ के लोगों को भी निजात मिलेगी और पार्किंग से आराम मिलेगा, मगर आज के जोर में लोग जो देख रहे के वहां नीचे पार् पार्किंग में यह प्रोजेक्ट इस एरिया के लिए ज़रूरी है, इलेक्शन आता है, अमिन जी बड़े बड़े वादे किये जाते हैं, मैं ऐसा करूंगा, वह करूंगा, मुझे वोड़ो, इस प्रोजिशन का कहना होता है, फिर अब जिरेमान इटी कॉलेज बन पड़ी कब चाले होती है, पहली बात तो मैं कोई भी इलेक्शन में बादा करता नहीं हूँ, क्यूंकि मैं जिस दिन से एलेक्शन जीतता हूँ, उसी दिन से काम करता हूँ, आपने देखा होगा, आमिर भाई, कि कभी भी 365 दिन हम लोग पबलिक के बीच में अवेलेबल है, आपने आईटी आई की बिल्डिंग के लिए प्रॉब्लम आया है, और मेरी अभी मीटिंग हुई थी, कुछ दिन, कुछ मेने पहले, मीटिंग रेगुलर होती रहती है, सेकर्टिक से मीटिंग होती है, उस टेंडर क्लॉस के अंदर कॉंटेटर काम नहीं कर रहा था, आज बिल्ड है, एलफिष्टन कॉलेज के अंदर हर साल मेरे पास एक ओफिशन डेटा है, जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, आपको देना भी चाहता हूँ, मुझको पता था, आज आप यहां आ रहे हो, तो यह सवाल मुझसे जरूर करोगे, यह पांच साल का डेटा है, गौवर्में तो यह हाजी अब्दुरिबान शाब आइटा है का पिछले पास साल में तकरीबन आठ सो पच्चासी बच्चों ने यहां से डिप्लोमा कर चुके, वो बिल्डिंग तैयार ने, मगर कॉलेज शुरू है, लोगों को हर साल डिप्लोमा मिल रहा है, तकरीबन हर साल 197 बच्च के माधियन से, अलग-अलग कोर्सित है, एक, दो, तीन, चार, पांच, साथ कोर्स चलते हैं, छे कोर्स के अंदर हर साल 197 बच्चे का इंटेक्ट है, जो 50% मैनुटी के बच्चे है, और 50% नॉन मैनुटी के बच्चे है, इसमें बहुत भी है, क्रिश्टन भी है, सीख भी है जेन भी है, पार्टी भी है, नॉन मुस्लिम बच्चे भी है, तक्रिपने पढ़ रहे, तो इस कॉलेज जो हमने शुरू किया था, वो एलफिशन कॉलेज मेट्रो टेटर के पाफ में चलता है, बच्चों को ट्रेनिंग हो रही है, मगर अब कॉन्टेक्टर चेंज कर दिया गवर्मेंट ने, इस जून के अंदर, इस ये बच्चे, जो अभी एड्मिशन लेंगे, वो वहाँ पर आके पढ़ेंगे, मगर लोग जानते हैं,